जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, भाद्र माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसका नाम परिवर्तनी एकादशी है, इस उपाय को करेंगे तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, परिवर्तनी एकादशी पर बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बनने जा रहा है। इस दिन सौभाग्य योग, रवि योग, आयुष्मान योग बना हुआ है और इस योग में किया गया कोई भी उपाय निष्फल नहीं जाता, तो आप अवश्य ही उपाय करें। परिवर्तनी एकादशी का व्रत करने से, पूजन करने से, उपाय करने से जीवन में सफलता मिलती है और जाने अनजाने किए गए पापों से मुक्ति मिलती है। कहते हैं इस व्रत में अगर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाए तो निश्चित ही आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होती है। परिवर्तनी एकादशी के दिन देखिए भगवान विष्णु के वामन रूप की पूजा की जाती है। भगवान विष्णु ने राजा बलि से प्रसन्न होकर अपना एक स्वरूप उसको दिया था और एक स्वरूप क्षीर सागर में रहता है, इसीलिए इस एकादशी को परिवर्तनी एकादशी कहते हैं। और इस एकादशी का व्रत करने से, पूजन करने से वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है। दोस्तों, अगर आप एकादशी का व्रत करते हैं तो बहुत ही श्रेष्ठ है, नहीं तो आप व्रत ना भी करते हो तब भी अगर आप पूजा करते हैं, उपाय करते हैं, जिस विधि से हम एक वस्तु आपको चढ़ाने के लिए बता रहे हैं, अगर आप चढ़ाते हैं भगवान विष्णु को तुलसी पर, तो निश्चित ही आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। उसकी जानकारी देने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने B.S sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर ले, बगल में बेल आइकन को भी दबा दे, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अगर आप एकादशी का व्रत करते हैं तब भी और नहीं भी करते तब भी देखिए भगवान विष्णु के वामन स्वरूप को ध्यान में रखकर भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी का पूजन अवश्य करना चाहिए। इससे धन धान्य की प्राप्ति होती है, माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। साथ ही दोस्तों, इस दिन आपको दो उपाय करने हैं, एक तो सुबह के समय करना है और दूसरा उपाय आपको संध्या के समय करना है। सर्व कामना पूर्ति उपाय है, इसको करने से निश्चित ही आपके द्वारा किए गए जाने अनजाने पापों से मुक्ति मिलती है और जो भी आपकी मनोकामना है वो शीघ्र ही पूरी होगी। सुबह के समय दोस्तों आपको देखिए भगवान विष्णु की और माता लक्ष्मी का पूजन अवश्य करना है। उनको स्नान कराएं और उनको पीला चंदन इस दिन अवश्य लगाएं। माता लक्ष्मी को कुमकुम अवश्य लगाएं और उनको पीले फूल अवश्य अर्पित करें। और इस दिन आपको देखिए भगवान विष्णु को और माता लक्ष्मी को दो केले का भोग अवश्य लगाना है। आप उस पर कुमकुम से आप स्वास्तिक बना सकते हैं और माता लक्ष्मी का ध्यान करें, भगवान विष्णु का ध्यान करें और भगवान विष्णु के वामन स्वरूप का ध्यान करके उनको तुलसी रखकर आप अर्पित करें। और आपको देखिए धूप दीप जलाकर भगवान विष्णु के किसी भी मंत्र का, किसी भी पाठ का आप पाठ कर सकते हैं। माता लक्ष्मी के किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं। दोस्तों, आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप अवश्य करें।
साथ ही इस दिन देखिए आपको तुलसी का पूजन अवश्य करना है। तुलसी के आगे भी आपको धूप दीप जलाना है। दोस्तों, आपको तुलसी में एक वस्तु अवश्य दबानी चाहिए जिससे कि आपके ऊपर माता लक्ष्मी की पुत्र धन की प्राप्ति हो सके। दोस्तों, आपको इस दिन तुलसी पर जो धनिया होता है, साबुत धनिया, थोड़े से साबुत धनिया आपको तुलसी की मिट्टी में अवश्य मतलब दबा देना है। अपनी जो भी मनोकामना है, चाहे धन की है, चाहे पुत्र की है, चाहे संतान की है, जो भी आपकी मनोकामना है वह बोलकर आपको तुलसी की मिट्टी में दबा देना है और वहाँ पर धूप दीप जलाकर मतलब तुलसी को प्रणाम करें, उनका पूजन करें। दोस्तों, दूसरा उपाय आपको देखिए संध्या के समय करना है। आपको देखिए दो दीपक तैयार करने हैं। एक दीपक आप घी का करें, अगर गाय का घी हो तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो कोई सा भी गाय का घी ले लें। और दूसरा दीपक आपको तिल के तेल का बनाना है, दोनों में बत्ती लगाएं। साथ ही दोस्तों जो गाय का घी है उसमें आपको देखिए दो इलायची डालनी है और उस दीपक को आपको तुलसी के नीचे जलाना है और दूसरा दीपक आपको पीपल के पेड़ के नीचे जलाना है। दोस्तों, एकादशी के दिन देखिए पीपल पर दीपक जलाने से, दीपक लगाने से माता लक्ष्मी और श्री भगवान की कृपा प्राप्त होती है। जिस भी कार्य में आपके बाधा आ रही है वो अवश्य ही दूर होती है। और कहते हैं कि इस दिन दीपक जलाने से सर्व कामना पूर्ति के लिए जलाया जाता है। तो आप अपनी किसी भी मनोकामना के लिए अवश्य ही दीपक जलाएं। और तुलसी के नीचे जो घी का दीपक है वो जलाना है और उसमें दो इलायची अवश्य डालें। इससे माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है और आपके घर में भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी का आगमन होता है। दोस्तों, जो दो दीपक आपको जलाने हैं, देखिए प्रदोष काल में ही जलाने हैं। प्रदोष काल माता लक्ष्मी का माना जाता है, यानी छः सात बजे के करीब आपको ये दीपक जलाने हैं। और जो केले आपने भगवान विष्णु को अर्पित करे थे उन केलों को आपको मतलब पूजा करने के बाद एकादशी के दिन ही या संध्या के समय या दोपहर के समय आपको ग्रहण कर लेना है। एक आप पति पत्नी ग्रहण कर ले और दूसरा आपको सहपरिवार मतलब प्रसाद स्वरूप बांट देना है। इससे आपके ऊपर माता लक्ष्मी की और भगवान विष्णु की कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी। इस तरह से अगर एकादशी के दिन आप उपाय करते हैं, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करते हैं, दोस्तों भगवान विष्णु का पूजन करते हुए उनके बावन स्वरूप का जरूर ध्यान करें। और इस दिन क्योंकि भगवान के वामन रूप की ही पूजा की जाती है तो उनका ध्यान करके आप अवश्य भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करें। निश्चित ही आपकी जो भी परेशानी है उससे तो आपको मुक्ति अवश्य ही मिलेगी और साथ ही माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा आपको अवश्य ही मिलेगी। परिवर्तनी एकादशी के दिन देखिए हवन का बहुत अधिक महत्व माना जाता है, इसीलिए इस दिन पूजा करने से, पाठ पूजा करने से, उपाय करने से आपको वाजपेयी यज्ञ की फल की प्राप्ति होती है। और इस दिन अगर आप कोई दान करना चाहते हैं तो हवन सामग्री से संबंधित जैसे कपूर है, घी है या सामग्री है, आप किसी भी मंदिर में दान करके आए, निश्चित ही आपकी जो मनोकामना है, जो भी इच्छा है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों इस दिन ये उपाय अवश्य करें, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी।